Hello viewers, welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और लजीज daal gosht की रेसिपी। इसकी रेसिपी हम आपको बहुत इजी देंगे, बहुत ही आसान तरीका बताएंगे आपको daal gosht बनाने का। तो चलें दोस्तों, इसे बनाना शुरू करते हैं। daal gosht बनाने के लिए हमने ये 250 ग्राम, 250 ग्राम ये मटन का गोश्त लिया है। तो मटन में बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगा। और इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। और 250 ग्राम हमने ली है धुली हुई मूंग दाल, जिसे हमने आधे घंटे पहले भिगो दिया था, भीगी हुई दाल है। और नमक जाएगा इसके अंदर जायके के मुताबिक। और वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर डाल दीजिएगा। टू टीस्पून जाएगी इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर और फोर टेबल स्पून जाएगा इसके अंदर मस्टर्ड ऑयल। तो ये हम कुकर में बनाएंगे। कुकर के अंदर हम ये गोश्त डाल देते हैं और ये मस्टर्ड ऑयल भी इसके अंदर डाल देंगे। तो सरसों का तेल डाला है हमने। और ये देखें, ये लाल मिर्च पाउडर जाएगी दो चम्मच और इसके अंदर जाएगा एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। और ये नमक हम जायके के मुताबिक इसके अंदर डाल देते हैं, एक छोटा चम्मच डाला है। और इसके अंदर हम एक मग पानी डाल देंगे, जो एम एल में देखें तो तीन सौ एम एल पानी है। तो गोश्त गलाने के लिए आप इतना पानी डाल दीजिएगा, बहुत ज़्यादा भी नहीं डालिएगा क्योंकि हमें इसे बाद में भूनना है। एक बार हम इसे चला लेंगे और इसकी लीड लगा के हम मटन को नाइन्टी परसेंट तक अच्छे से कुक कर लेंगे। तो गोश्त को आपने अच्छे से गलाना है। और ये देखें, इसके अंदर तकरीबन छः से सात विज़िल आएंगी। आप अपने कुकर के हिसाब से नाइन्टी परसेंट तक अच्छे से कुक कर लीजिएगा, अच्छे से गोश्त को पका लीजिएगा। तो ये देखिए, एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं कि गोश्त हमारा अच्छे से सॉफ्ट हुआ है या नहीं। तो आप देख सकते हैं अभी थोड़ा पानी भी है इसमें, तो हमें इसे भूनना है अच्छे से। तो गोश्त देखिए अच्छे से गल गया है गोश्त, और जो थोड़ी बहुत कसर है वो जब हम दाल डालेंगे तो दाल के साथ ही अच्छे से और अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा। तो फ्लेम हम खोल देते हैं, मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर हम इसे अच्छे से भून लेंगे। तो हमें इसे बिल्कुल अब्सॉर्ब करना है क्योंकि हमने इसके अंदर मस्टर्ड ऑयल डाला है। जब भी आप मस्टर्ड ऑयल डालें तो इसे आपने अच्छे से भूनना है, इसकी कच्चे तेल की स्मेल नहीं आनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से भून रहा है, इसका ऑयल सेपरेट होने लगा है। जब ऑयल सेपरेट होने लगता है तो इसकी एक निशानी होती है भूनने की कि ये अच्छे से भून गया है। और अब हम इसके अंदर दाल ऐड कर देते हैं। गोश्त को भूनने के बाद हमें इसके अंदर दाल डालनी है। तो दाल आप डाल दीजिएगा, अच्छे से वॉश करके डालिएगा दाल को। और इसके अंदर हम डाल देंगे दो मग पानी, तो पाँच सौ से छः सौ एम एल पानी जाएगा। आप अपने हिसाब से पानी डाल लीजिएगा, जितनी पतली या गाढ़ी आपने दाल रखनी है उस हिसाब से आप इसके अंदर पानी डालिएगा। तो मैंने दो मग पानी डाले हैं इसके अंदर। अब हम इसके अंदर बारीक कटी हुई अदरक डाल देंगे थोड़ी सी, और इसकी लीड लगा के इसके अंदर सिर्फ दो सीटी देंगे। सिर्फ मैंने इसके अंदर दो सीटी लगाई है दाल में। और अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि दाल अच्छे से हमारी कुक हो गई है। एक बार हम इसे चला लेते हैं।
मटन भी अच्छे से इसके अंदर पक गया है और दाल भी हमारी अच्छे से पक गई है, आप देख सकते हैं। और अब हम इसके अंदर हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई, तो चार से पाँच आप हरी मिर्च डाल दीजिएगा। और ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी जाएगा इसके अंदर। तो देखिए दोस्तों, हरा धनिया और हरी मिर्च आप अच्छे से डालिएगा। और अब हम इसके अंदर भगार करेंगे, जिसके लिए हम दो से तीन टेबल स्पून ले लेंगे देसी घी। तो आपने देसी घी का भगार करना है, जिससे ये और ज़्यादा मज़ेदार हो जाएगी। और एक छोटी प्याज चॉप करके हम इसके अंदर डाल देंगे, बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे इसके अंदर और इसे गोल्डन फ्राई होने देंगे प्याज को। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, प्याज हमारी जलनी नहीं चाहिए। फ्लेम हमने मीडियम रखा है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज होने लगा है, हल्की हल्की गोल्डन होने लगी है। जब ये गोल्डन हो जाएगी तो हम इसका फ्लेम बंद करेंगे और ये भगार दाल के अंदर डालेंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान रेसिपी शेयर की है और बहुत ही ज़्यादा मज़े का आपका daal gosht बनेगा। और प्लीज़ अगर ये daal gosht की रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा Dilli ke lazeez khane को अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और बेल बटन दबाइएगा जिससे आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। तो ये भगार हम दाल के अंदर डाल देते हैं। आप देख सकते हैं दाल हमारी बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपकी फैमिली में बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो देखें दाल हमारी सर्व करने के लिए तैयार है। दोस्तों आज ही इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही जल्दी ये daal gosht बन जाएगा हमारी रेसिपी के साथ जाके और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनेगा। तो आप देख सकते हैं गर्मा गर्म daal gosht तैयार है। तो आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ सर्व कीजिए जिससे आप खाना पसंद करते हो। और अब हम इसके अंदर थोड़ा सा भगार डाल देंगे और जो हमने बचाया था थोड़ा सा तो गर्म करके वो हम इसके अंदर डाल देते हैं ऊपर से। और इसके अंदर हम हरा धनिया, हरी मिर्ची भी डाली है ऊपर से हमने। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे गरम मसाला। तो गरम मसाला आप ज़रूर डालिएगा, इससे और ज़्यादा टेस्टी होती है दाल। तो प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट्स करके बताइएगा कि daal gosht की रेसिपी आपको कैसी लगी। दुआओं में हमें ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you for watching.